मध्य प्रदेश के विदिशा में विदिशा की शतादेक वर्ष प्राचीन श्री रामलीला मेला, लीला दर्शन समिती की बैठक श्री विश्वनात शास्त्री पुरम, प्रधान संचालक चंदर किशोर मिश्र के निवास पर आयोजित हुई, जिसमें 121 वर्ष में 14 जनवरी 2022 22 से आयोजित होने वाली 27 दिवसिय श्री रामलीला से संबंदित बिभिन विशयों पर चर्चा हुई, एवं श्री रामलीला के सभी कार्यक्रम विगत वर्षों की भाती हर्ष उल्लास के साथ मानाने का सर्व सम्मती से निर्ने हुआ, साथ ही प्रमुख पात्रों का चयन कि इस वर्ष श्री राम का अभिने जनार्दन चतुरवेदी, जानकी जी का अभिने यथार्थ शर्मा, लक्षमन जी का अभिने हर्ष शर्मा, भरत जी का अभिने तनमे शर्मा, शत्रुगन जी का अभिने तनिश चतुरवेदी करेंगे, प्रधान संचालक श्री पम चंद्र किशोर मिश्र की अध्यक्षता में आयो जित इस बैठक में मुख्यरूप से उपप्रधान संचालक डॉक्टर सुधांशु मिश्र धर्मादेकारी पम गिर्धर गोविंद प्रसाद शास्त्री, रजी सभाके सचिव श्री सुरेश शर्मा शास्त्री, मानसेवी सचिव राजीव शर्मा पम मनोज शर्मा, एडवोकेट मदन किशोर शर्मा पम शिवराम शर्मा, डॉक्टर अनिल शर्मा पम रवी चतुरवेदी, डॉक्टर कपिल चतुरवेदी सहित श्री रामलीला समिती के सदस्य उपस्थित रहे। विदिशा मध्य प्रदेश से भाया लाल धाकर की रिपोर्ट देखते रहिए आपका अपना चैनल आंचलिक खबरें अपनों की खबर आप तक। ठर्णों take, रामाँ ब्र्टम के खबरों देखते रहें हो जशार गानना है . प्रौंते वीचित — झाल, प्रौंते हैं रहें कि यार्ण की खबरें उपका खबरें पिश्टक्स přारी हुछ